Hey guys, welcome to my channel Trick Info. मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका आज की इस न्यू वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जब भी आप फ़ोन में अपने Call Recording करते हैं तो बैक साइड आपका ये वाला मैसेज जाता है, your call has been recorded. ठीक है, तो इस वाले ऑप्शन को बंद करने के लिए एक फीचर आ चुका है। मैं आपको आज की इस वीडियो में वही बताऊंगा, तो वीडियो में बने रहिए मेरे साथ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो ठीक है, आपको कुछ मैनुअल स्टेप फॉलो करने हैं, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आपको क्या करना है जिससे आपकी जो Call Recording है दूसरी तरफ ना सुनाई दे। ठीक है,
तो दोस्तों आप लोगों को अपना प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ पे ऊपर सर्च में जाना है आप लोगों को, और यहाँ पे आपको टाइप करना है T T S L E double X. ठीक है, तो ये हमारा आ चुका है T T S L E double X. इसको आपको क्या करना है, इंस्टॉल करना है। दो सौ आठ के बी की एप्लीकेशन है बस ये, और ये आपकी जल्दी से इंस्टॉल हो जाएगी आपके फ़ोन में। आपको इसे ओपन वगैरह नहीं करना, ये ऑटोमेटिक इनबिल्ट हो जाएगी, ये मर्ज हो जाती है इसमें। इसके बाद आपको क्या करना है, अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। तो मैं फ़ोन की सेटिंग ओपन कर लेता हूँ और आपको यहाँ पे नीचे आना है। आप देखिए एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद थोड़ा और नीचे आ जाइए, यहाँ पे आपका एसेसिबिलिटी का ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, एसेसिबिलिटी पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद वापस से नीचे आ जाइए, यहाँ पे देखिए आप टेक्स्ट टू स्पीच आउटपुट, ठीक है, ये जो ऑप्शन आ रहा है इस पर क्लिक कर दीजिए। सबसे ऊपर preferred engine speech service by Google, इस पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पे वापस देखिए आपका जो सिलेक्ट हो रखा है हमारा स्पीच सर्विसेज पे है, तो अब सेकंड नंबर पे क्लिक कर देना है T T S L E double X. ठीक है, तो इसमें हमें ओके करना है इसे। तो हमारा ही सिलेक्ट हो चुका है T T S L E double X जो हमने डाउनलोड करा था, ये हमारा सिलेक्ट हो चुका है। इसके बाद हमें क्या करना है, मिनिमाइज़ करना है पूरे पेज को। तो हम फ़ोन की होम स्क्रीन पे आ गए हैं। अब जैसा कि आप लोग देख रहे हैं जो मेरा डायलर है, बिल्कुल ये वाला, ये हमारा गूगल का डायलर है। ठीक है, तो मुझे इस पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है, बिल्कुल ऐसे। इसके बाद ऐप इन्फो का ऑप्शन आ रहा है, मेरे को इस पर क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे सबसे पहला काम मुझे करना है फोर्स स्टॉप। ठीक है, सेकंड है मेरा स्टोरेज यूसेज, मुझे यहाँ पे जाना है और क्या करना है, इसका क्लियर डाटा करना है। तो मैं क्लियर डाटा कर देता हूँ और इसके बाद मेरा डाटा क्लियर हो चुका है। इसके बाद मुझे क्या करना है, बैक आना है और इसके बाद जो मेरा डायलर है मैं इसे ओपन कर लेता हूँ।
अब मैं यहाँ से जिसको भी फ़ोन करूँगा और जो मेरी recording स्टार्ट होएगी दूसरी तरफ ये आवाज़ नहीं जाएगी जो पहले आती थी, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप जो मैंने आपको बताया मैनुअली फॉलो करना है। एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, सेटिंग में जाना है, टेक्स्ट टू स्पीच में जाके आपको चेंज करना है, वापस होम स्क्रीन पे आना है, ऐप इन्फो में जाना है, क्लियर डाटा करना है, फोर्थ स्टॉप भी करना है, ठीक है। तो इसी तरीके से आप अपनी जो call Recording वाली वॉइस दूसरी तरफ जाती थी इस चीज़ को यहाँ से बंद कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस COMMENT बॉक्स में बताएं आपको वीडियो कैसी लगी और ये ट्रिक कैसी लगी। Thanks for watching this video and subscribe this channel.